Good morning to all of you. Today we will learn व्याकरण, भाषा और लिपि। जैसा कि नाम से ही क्लियर है, हिंदी में हम जानते हैं कि सबसे इम्पॉर्टेंट होता है व्याकरण। तो व्याकरण के बेसिक्स आज हम इसे पढ़ेंगे। सो, सबसे पहले भाषा से हम क्या समझते हैं? भाषा भाषा किसी भी प्रकार की हो सकती है, न सिर्फ इंग्लिश, हिंदी, फारसी। वह ध्वनि, वह साधन जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को अपने सामने प्रकट करता है, जिससे वह दूसरों को जान सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल, अभी मैं आपको अगर टीच कर रही हूँ, सपोज़ आप लोग पढ़ रहे हैं, आपको मुझसे बात करनी है तो आप क्या करेंगे, मैं आप कमेंट पे लिख सकते हैं, या तो क्लासरूम में जब भी आप सामने बैठते हैं तो आप बोल के बताते हैं। अगर आपको सपोज़ कुछ चाहिए, आपको कोई भी चीज़ें चाहिए तो आप क्या करते हैं, बोल के उसे बताते हैं। सो, अपने भावों को, अपने मन के भावों को, अपने विचारों को प्रकट करने के लिए जिस बोली का हम प्रयोग करते हैं उसे ही हम भाषा कहते हैं। अगर हम ग्रामेटिकल डेफिनेशन पे लें, अगर बुक की डेफिनेशन पे लिखें तो देखिए दिया हुआ है भाषा, भाषा वह साधन है। साधन मतलब सोर्स, जिसके थ्रू वो काम करते हैं। अगर आपको जैसे स्कूल ही जाना है तो आप स्कूल बस से जाते हैं या कार से जाते हैं, तो कार आपका क्या हुआ, साधन हुआ। साधन मीन्स वह का वह सोर्स, वह स्रोत जिसके द्वारा उस कार्य को किया जाता है। सो भाषा, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट कर सकता है और दूसरों के विचारों को जान सकता है। बिल्कुल जान सकते हैं। हम अपने विचारों को जब प्रकट करते हैं तो हम दूसरों के द्वारा जो फीडबैक मिलता है, जो हमें उनके द्वारा भाषा मिलती है, उनके विचारों की जो आदान और प्रदान होता है, तो उससे हमें पता चल जाता है कि उनके मन में भी क्या है। सो यहाँ पता चला हमें भाषा की डेफिनेशन, भाषा क्या होता है ये इम्पोर्टेंट है, आपकी बुक में ये आता भी है, व्याकरण पे ये क्वेश्चंस आता है कि भाषा से आप क्या समझते हैं, भाषा क्या है। सो भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को दूसरों के सामने प्रकट कर सकता है और दूसरों के विचारों को जान सकता है। कुछ भी आपको चाहिए तो आप किसके थ्रू बताते हैं, बोलकर ही बताते हैं। और भाषा किस कितने प्रकार की होती है, भाषा को अगर आप देखेंगे तो बोलकर, लिखकर, पढ़कर, सुनकर, इन चार प्रकार में ही हम भाषा का प्रयोग करते हैं। बोलकर, लिखकर, पढ़कर और सुनकर। सो, जैसा कि आप जानते हैं, पाषाण युग में लोग अपनी भाषाओं को, हमारे जो फोर आदि मानव थे, फोर फादर्स थे, वो अपनी भाषाओं को एक्सप्लेन नहीं कर सकते थे, व्यक्त नहीं कर सकते थे। इसलिए वो क्या करते थे, पहले साइन language थी। मीन्स आपने देखेंगे कि आर्कियोलॉजिस्ट को मिलता है, जो पुरातत्वविद होते हैं उनके, उन्होंने पाया कि लोग पहले लिख के अपने भाषाओं को बताते थे। सो उसके बाद लोगों ने बोलना शुरू किया। जब लोगों ने बोलना शुरू किया तो एक बहुत ही चेंज आया, लेकिन दूर के लोगों को वो अपनी बात कैसे बता सकते थे? तो लिख के, लिखा जाने लगा किसी चीज़ को। सो लिखित भाषा का जन्म हुआ। सबसे पहले बोलने वाली भाषा का आविष्कार हुआ और सबसे ज़्यादा बोली जाती है भाषाएं बोली जाती है। आपने अक्सर देखा होगा कि हमें कभी भी बोलना, सबसे ज़्यादा हम बातचीत करने के लिए प्रयोग करते हैं मौखिक भाषा का। मौखिक भाषा मीन्स जिसे बोलकर बताया जाता है। इसके बाद हम आते हैं लिखित भाषा पे। वह भाषा, क्योंकि बोलकर, बोलने के बाद क्या हुआ कि लोगों को अपने विचार को व्यक्त करने के लिए, आदान प्रदान करने के लिए दूर रहने वालों के लिए बहुत मुश्किल था, क्योंकि बोल तो आप लिमिटेड टाइम के लिए ही सकते हैं। इसलिए उन्होंने लिखित भाषा को फिर एग्जिस्टेंस पे लाया और लिखित भाषा का जन्म हुआ। ये क्वेश्चन भी आपकी बुक पे आ सकता है कि भाषा का प्रयोग, भाषा का प्रयोग कितने प्रकार से किया जाता है। तो आंसर आप लिखेंगे कि भाषा का प्रयोग चार प्रकार से किया जाता है, बोलकर, लिखकर, पढ़कर, सुनकर, और इसे ही भाषा का कौशल कहा जाता है। बोलकर, लिखकर, पढ़कर, सुनकर मीन्स बोलकर। और ये पढ़ने की आपकी टेक्निक भी होती है। जब कभी आप पढ़ाई करते हैं, अगर कभी भी आपको कोई भी चीज़ें याद करनी है तो ये लर्निंग का भी आपको सोर्स मिलता है बोलकर। जैसे आप अभी पढ़ रहे हैं तो मैंने बोलकर आपको चीज़ें बताई, अब आपने उसे सुनकर लिखा, लिखकर, पढ़कर और सुनकर, ये चार चीज़ें हैं जिससे आप भाषा का प्रयोग करते हैं। या तो हम बोलते हैं, या तो लिखते हैं, या तो पढ़ते हैं, या तो सुनते हैं। और इसे ही कहा जाता है भाषा का कौशल। भाषा का कौशल मतलब भाषा की स्किल, कैसे हम किसी भाषा को प्रयोग कर सकते हैं, किस तरह से प्रयोग कर सकते हैं, बोलकर, या तो हम बोलकर भाषा का प्रयोग करते हैं, या तो लिखकर, या तो पढ़कर, या तो सुनकर। अब भाषा के रूप कितने प्रकार के होते हैं? रूप मीन्स उनके कितने प्रकार होते हैं, कितने, आपको क्या लगता है भाषा अगर आप ही पढ़ते हैं, जैसे आप हिंदी पढ़े, इंग्लिश पढ़े, फ़ारसी पढ़े, उर्दू पढ़े, रशियन पढ़े, जर्मनी पढ़े, कोई भी भाषा पढ़े, तो आप किस तरह से कि, कितने उसके प्रकार देखते हैं भाषाओं के? सो भाषाओं के दो प्रकार होते हैं, कथित या मौखिक रूप, जिसे हम कहते हैं भाषा, इसे हम कहते हैं ओरल language, मीन्स बोलकर, या तो हम जैसे अभी, और ये सबसे ज़्यादा प्रचलित भाषा है, आपने अक्सर देखा होगा, जैसे घर पे भी आपको अपने पेरेंट्स से, अपनी फ्रेंड से, जिनसे भी बात, सिबलिंग से बात करनी होती है तो आप किस भाषा में बात करते हैं? ओरल language में, कथित भाषा में। सेकंड भाषा का रूप होता है लिखित भाषा, लिख कर हम अपने विचार व्यक्त करते हैं, इसे हम कहते हैं लिखित भाषा। सो लेट्स एक्सप्लोर कथित भाषा क्या होती है या मौखिक भाषा और लिखित भाषा। तो कथित भाषा या मौखिक भाषा, जब कभी हम अपने भावों को बोलकर किसी के सामने प्रयुक्त करते हैं और सुनकर दूसरे के भावों को समझते हैं। हमने बोला, जैसे अभी अभी मैं आपको मान लीजिए आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैंने बोल रही हूँ, सो मेरी भावनाओं को, मेरी जो भाषा अभी इसे एक्सप्लेन करने के लिए जो मेरी भाव हैं, भावनाएँ हैं, उसे आप कैसे समझ सकते हैं? सुनकर। सो सेकंड पार्ट यही है, सुनकर दूसरों के भावों को समझते हैं। जब कभी हम अपने भावों को बोलकर दूसरों के सामने प्रकट करते हैं और सुनकर दूसरों के भावों को समझते हैं, उसे कथित या मौखिक भाषा कहते हैं। उदाहरण जैसे कि हमेशा आप जब भी आंसर लिखें, प्लीज़ डायग्राम के रूप में लिखिए। जैसे आप इसे टू पार्ट पे डिवाइड कर सकते हैं, कथित भाषा और लिखित भाषा को इस तरह से आप टू डायग्राम्स बना दीजिए। सेकंड, हमेशा अगर आपको मार्क्स अचीव करनी है तो हाईलाइट करिए वर्ड्स को। जैसे आप बुक पे देख रहे हैं, कथित भाषा और लिखित भाषा को उन्होंने दूसरे कलर से लिखा है, तो आप ब्लैक कलर यूज़ करिए। रेड कलर तो अलाउ नहीं होता है एग्ज़ाम पे, लेकिन आप ब्लैक कलर का यूज़ कर सकते हैं। अंडरलाइन करिए, मार्जिन देखिए रखिए, साथ ही साथ कुछ वर्ड्स को आप हाईलाइट करिए। जैसे कथित और मौखिक भाषा है तो उसे आप हाईलाइट करिए। हाईलाइट कैसे कर सकते हैं? अंडरलाइन करके आप नीचे एक लाइन खींच के इसे इस सारे वर्ड्स को हाईलाइट कर सकते हो। और हमेशा हमेशा उदाहरण दीजिए, एग्जाम्पल दीजिए, जिससे कि आपको मार्क्स पाने की जो आपकी संभावनाएं होती हैं वो बढ़ जाती हैं। सो, जैसे उदाहरण हम देंगे, जैसे मौखिक भाषा का उदाहरण क्या हुआ? भाषण देना, भाषण सुनना, टेलीफोन पर बात करना, सुनना, रेडियो सुनना, ये सारी चीज़। टीवी आप देखते हैं, टीवी में आप क्या करते हैं? सुनने का काम करते हैं। तो ये सब क्या है? मौखिक भाषा है। लिखित भाषा, जैसा नाम से ही क्लियर है, लिख के जब हम अपने भावों को लिखकर दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तो उसे हम लिखित भाषा कहते हैं। उदाहरण, मेल आप लिखते हैं, लेटर लिखते हैं, संदेश लिखते हैं, एसएमएस लिखते हैं, ये सब क्या हुआ? ये सब एग्जाम्पल्स हुए लिखित भाषा के। अब हम पढ़ते हैं राष्ट्रभाषा। राष्ट्रभाषा क्या होती है? नाम से ही क्लियर है आपको। राष्ट्रभाषा एक देश की भाषा, जिसे हम, जैसे किसी भी देश की भाषा, इसे हम कहते हैं राष्ट्रभाषा। उदाहरण, भारत की राष्ट्रभाषा क्या है? हिंदी, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, ये सारी भाषाएं हैं भारत की। तो ये सारी भाषाएं बोली जाती है भारत पे, लेकिन ज़्यादातर लोगों के द्वारा बोले जाने वाली भाषा है हिंदी। सो हिंदी को ही हम राष्ट्रभाषा कहते हैं। अब हम आते हैं राजभाषा पे। राजभाषा वह भाषा होती है जिसे संविधान के अनुसार स्वीकार किया गया है। भारतीय संविधान, जैसा कि आपको पता है कि आज़ादी के बाद भारतीय संविधान लागू किया गया था, तो सारे लोग अब इंडिया पे आपको पता ही है कि भारत पे अलग अलग भाषाएं बोली जाती है। अब सभी अलग अलग भाषाएं अगर बोलते तो हमारा संविधान कैसे बन पाता। इसीलिए हमने एक भाषा को स्वीकार किया है, इसे हिंदी माना जाता है। हिंदी भाषा को हमने स्वीकार किया है और 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हर साल हिंदी दिवस के रूप में हम सेलिब्रेट करते हैं। सो हिंदी और भारत द्वारा संविधान द्वारा प्राप्त मान्यताएं प्राप्त 22 भाषाएं हैं। हिंदी, संस्कृत, पंजाबी, उर्दू, नेपाली, बंगला, मैथिली, तमिल, तेलुगु, सिंधी, कन्नड़, उड़िया, असमिया, बोडो, डोंगरी, काश्मीरी, मलयालम, मराठी, संथाली, मणिपुरी, गुजराती, कोंकणी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपसे हमेशा पूछा जा सकता है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है। 14 दिसंबर को मनाया जाता है। लॉन्च हुई थी हिंदी, हिंदी को स्वीकार किया गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। और कुल कितनी भाषाएं हैं? कुल 22 भाषाएं हैं जो मान्यता से प्राप्त हैं। बोली, बोली एक क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को हम बोली कहते हैं, जिसे स्थानीय लोगों द्वारा प्रयोग किया जाता है, जैसे हरियाणवी, मैथिली, बुंदेलखंडी। एक सीमित क्षेत्र में प्रयोग की जाने वाली भाषा को ही हम बोली कहते हैं। सो ये हमने देखा आज के चैप्टर पे एक्सप्लोर किया भाषा क्या होती है, भाषा का विकास कैसे हुआ, भाषा के रूप कैसे हुए, भाषा के चार प्रकार हमने देखा, बोलकर, लिखकर, पढ़कर, सुनकर। और राष्ट्रभाषा को देखा हमने, राजभाषा को देखा, बोली को देखा। ये आपका चैप्टर वन था। Next we will explore on next video. Thank you so much for watching us. And अगर आपको कंटिन्यूसली सारे वीडियो चाहिए तो आप वीडियो को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि आपको सारे वीडियोस आपकी क्लास के आपको टाइमली मिल सकते हैं। Thank you so much.